नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Jyotish दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. दिनांक 15 मार्च का पूरे दिन का हाल और ग्रहीय परिवर्तन के साथ आपका स्वागत करता हूं। आपको जानकारी दे दें कि आप हमसे कलकत्ता, रांची, पटना, लखनऊ, बनारस इन पांच शहरों में मुलाकात करके अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। जन्मांक में उपस्थित दुर्योग सुयोग के विषय में जानकर पूर्व तैयारी कर सकते हैं और परमपिता परमेश्वर की अनुकंपा को प्राप्त कर सकते हैं। इस अनुकंपा को प्राप्त करना बड़े भाग्य से ही संभव होता है। अगर आपका भाग्य साथ देगा तो आप निस्संदेह मिलने का समय सुनिश्चित करेंगे। मिलने के लिए आपके समक्ष कार्यालय के नंबर से चल रहे हैं, किसी भी नंबर पर आप व्हाट्सएप कर दीजिएगा। Nine nine one zero two nine one eight five zero ये नंबर है दिनेश का। इस पर आप व्हाट्सएप करिए और अपने नाम के साथ शहर का नाम लिख दीजिएगा और मिलने का समय सुनिश्चित कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज के आज का आइए शुरुआत करते हैं पहले आज का Jyotish दिशा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति Jyotish दिशा, सत्य की राह।
सबसे पहले aaj ka Panchang. चैत्र माह कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि है आज। चंद्रमा वृश्चिक राशि में सुबह सात बजकर तैंतीस मिनट तक, इसके बाद चंद्रमा का धनु राशि में प्रवेश। नक्षत्र आज सुबह सात तैंतीस तक ज्येष्ठा है, इसके बाद मूल नक्षत्र में केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का प्रवेश हो जाएगा। योग रहेगा सिद्धि। तदनुसार दिनांक 15 मार्च दिन बुधवार। बुधवार को राहुकाल दोपहर 12 से डेढ़ और गुलिक काल सुबह साढ़े दस से बारह। राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र मना करते हैं और गुलिक काल में आप कंसीडर कर सकते हैं, कोई भी नया और शुभ काम किया जा सकता है। मेष से लेकर मीन तक अब आइए शुरुआत करते हैं पूरे दिन का हाल, अर्थात आज की 15 मार्च की भविष्यवाणी। मेष राशि, कार्यों में आज गति आएगी, शिक्षा को पूर्णता की तरफ आप लेके जा रहे हैं। व्यापार के लिए किसी तरह की रुकावट नहीं, बिजनेस आगे बढ़ जाएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़े फैसले की घड़ी आज समीप लाएगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने में आज कामयाब होंगे। बॉस के साथ तालमेल आज मेष वालों का अच्छा बैठेगा। देखा जाए आज मैरिड लाइफ में अगर आपकी राशि मेष है तो थोड़ा सा संभालने की आवश्यकता है। यहाँ कुछ समस्याएं अचानक अकस्मात बढ़ सकती हैं।
लव लाइफ में मामला आपके हाथों से बाहर निकल सकता है। आज विवाह की चर्चा ना करें तो बेहतर रहेगा। कुछ स्थितियां आपके हाथ में नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन लीवर की समस्या और किडनी की समस्या दर्शाएगा। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पर आज हल्दी का तिलक सुशोभित करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत इकसठ। वृषभ राशि, 15 मार्च बुधवार। पढ़ाई में पूर्ण रूपेण आप आगे बढ़ रहे हैं। शिक्षा की स्थिति को आज सुदृढ़ परमात्मा की कृपा से प्राप्त करेंगे। व्यापार अनुकूल रहेगा। बिजनेस में किसी तरह की रुकावट परेशानी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर कुछ तनाव के साथ आगे लेके जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में बने रहने के लिए मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने में आज कामयाब होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में काम में मन लगेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन की स्थिति कुछ आपके हाथों से बाहर निकलेगी। पति पत्नी के बीच तनाव आज बढ़ सकता है। लव लाइफ के मामले में आज का दिन कुछ बेहतर होने की उम्मीद दिखाई दे रहा है। लव लाइफ में कुछ अच्छा हो ही जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन किडनी और बैक की प्रॉब्लम दर्शाएगा। प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को आज हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मिथुन राशि, दिनांक 15 मार्च दिन बुधवार। पढ़ाई के लिए आज का दिन बहुत अनुकूल है। कुछ रिजल्ट भी पॉजिटिव आएंगे जिसका आपको बहुत अनुकूलता के साथ पालन करना पड़ेगा। व्यापार में उठापटक की स्थिति बन सकती है। बिजनेस को लेकर के सतर्क रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़े फैसले दिखाएगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ अच्छा होगा और बड़ा होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बेहतरीन रहेगा। दाम्पत्य जीवन में कई तरह की मानसिक परेशानी हो सकती है। आज पति पत्नी के बीच अपने आप को संभालने का प्रयास करें। लव लाइफ में बहुत अनुकूलता है। आज विवाह की चर्चा मिथुन वालों को कर लेनी चाहिए। आज परिजनों के साथ परिचर्चा के साथ कदम बढ़ाइएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो मिथुन राशि वालों को आज बैक की प्रॉब्लम हो सकती है, जुकाम खांसी की शिकायत, डाइजेशन की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? आज भगवान गणेश का ध्यान करके एक दीपक गणेश भगवान के समक्ष प्रज्वलित करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत पचपन। कर्क राशि, दिनांक 15 मार्च। पढ़ाई में आज कुछ अच्छा कर रहे हैं, उसका आपको परिणाम मिलेगा। व्यापार के लिए बहुत अनुकूल समय नहीं है। बिजनेस में कई तरह की समस्याएं आज अचानक से सामने आ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ रहा है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के सजग रहिएगा।
आज का दिन नौकरी में कुछ उठापटक वाला है, बॉस के साथ विवाद हो सकता है। नई नौकरी के प्रयास तेज करने पड़ेंगे। सरकारी क्षेत्र की स्थिति बहुत अनुकूल रहेगी। कर्क राशि वालों को आज गवर्नमेंट सेक्टर में अनुकूल परिणाम देखने को मिलेगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूलता के साथ आगे बढ़ रहा है, पत्नी का साथ रहेगा, सानिध्य रहेगा और सबसे बड़ी चीज कि आप कुछ बड़ा पाएंगे। लव लाइफ में मामला आपके हाथ से बाहर निकल सकता है, विवाह की चर्चा टाल देंगे तो बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कमर दर्द, घुटना और डाइजेशन की दिक्कत हो सकती है। कर्क वालों को उपाय क्या करना चाहिए आज का दिन बेहतर करने के लिए? माँ दुर्गा का प्रणाम करते हुए ओम दुम दुर्गायै नमः का ग्यारह बार आज जाप कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत छाछठ। सिंह राशि, दिनांक पंद्रह मार्च, मामला आपके हाथों में है। शिक्षा में बहुत बेहतरीन पूर्णता रहेगी। व्यापार में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। बिजनेस आप बहुत अच्छा कर रहे हैं और उसी का आपको अनुकूलता मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़े फैसले दिखाएगा। प्राइवेट सेक्टर में बेहतरीन परिणाम मिल रहा है, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने में आप कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का भी साथ रहेगा आज, पत्नी का भी साथ है। आज सिंह राशि वालों को पति पत्नी के बीच जो तीसरा आया था उससे मुक्ति की संभावना है। लव लाइफ कुछ अनुकूल परिणाम के साथ आगे लेके जाएगा। लव लाइफ में किसी तरह की दिक्कत नहीं आ रही है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो लीवर, आंख और पेट की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? अपने कंठ पर थोड़ा सा हल्दी का तिलक लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत साठ। कन्या राशि, अवसर आज आपको अच्छे मिल रहे हैं पढ़ाई के लिए। शिक्षा में आज शांति के साथ कदम बढ़ेंगे। व्यापार भी अनुकूल है, बिजनेस में किसी तरह की रुकावट परेशानी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को देखा जाए तो आज का दिन आप पर मेहरबान है। नौकरी में बने हुए हैं और सबसे बड़ी चीज़ कि आज नौकरी अच्छी चल रही है। कल की समस्या से आज निस्तारण हो ही जाएगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ उठापटक है। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अनुकूल स्थिति में नहीं है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ इधर उधर की बातों में उलझा सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का भी साथ रहेगा। लव लाइफ में कुछ मामला आपके हाथों से बाहर जा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज कमर दर्द और आंखों की समस्या आपके लिए है। कन्या राशि वालों को प्रयोग के तौर पर आज किसी ज़रूरतमंद छोटे बच्चे को कच्चा दूध देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत बावन।
तुला राशि, मानसिक शांति के साथ शिक्षा में आज आगे कदम बढ़ रहा है। कहीं नई जगह एडमिशन आदि के लिए विचार हुआ होगा तो उसमें भी आपको अनुकूलता मिलेगी। व्यापार में उठापटक की स्थिति बन सकती है। बिजनेस आज कुछ आपको तनाव देगा। बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम दिखा सकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए आपको आज सावधानी के साथ कदम बढ़ाना होगा। सरकारी क्षेत्र में मा, मा, मामला आपके हाथों से बाहर जा रहा है। सरकारी क्षेत्र को लेकर के आपको आज सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा। पति पत्नी के बीच तनाव से मुक्ति की संभावना है। आज लव लाइफ तुला राशि वालों की विवाह की तरफ अग्रसर है। स्वास्थ्य के मामले में दांत, सांस की दिक्कत, स्किन प्रॉब्लम आज हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए तुला वालों को? आज किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए तुला राशि वालों के लिए आज ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृश्चिक राशि, मामला आपके हाथों में है। शिक्षा में बहुत अनुकूलता है। पढ़ाई में किसी तरह की समस्या नहीं है। व्यापार आपके लिए आज उलझन भरा रहेगा। बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। बिजनेस को संभालने का प्रयास करिएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ तनाव दे रहा था जिसको आप शाम होते होते संभाल लेंगे। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में आज कुछ अनुकूलता रहेगी। आज का दिन आप पर मेहरबान है। गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन और मकान का सुख मिल सकता है। मैरिड लाइफ को लेकर के आज पत्नी कहीं रुष्ट हो सकती हैं। याद करिएगा कहीं किसी बात का आपने कुछ कमिटमेंट तो नहीं किया था। लव लाइफ बहुत अनुकूल है। लव लाइफ में आज स्मूथनेस रहेगा। आज विवाह की चर्चा भी कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज का दिन बैक की प्रॉब्लम दिखाता है। प्रयोग के तौर पर आज अपने कंठ पर थोड़ा शहद का तिलक लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। धनु राशि, बहुत बेहतर समय है। अनुकूलता आपके साथ हर कदम पर है। शिक्षा की स्थिति पूर्णता के साथ आगे बढ़ रही है। आज नया फॉर्म भर सकते हैं आप, विचार कर सकते हैं। शिक्षा में धन की कमी आज दूर हो जाएगी। व्यापार के लिए कुछ नई योजनाएं बन रही हैं और पार्टनरशिप में आज ठहराव आएगा। व्यापार बहुत अनुकूल स्थिति में है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए थोड़ा भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव बढ़ सकता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधर रही है। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ में कुछ सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज लीवर की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है। आज अपने हाथों से किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। मकर राशि, मामला आपके हाथ से बाहर नहीं जाएगा। पढ़ाई बहुत अनुकूल है, स्थितियाँ आपके अनुसार चल रही हैं। व्यापार में स्थिति बहुत सुदृढ़ है, बिजनेस बहुत अनुकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ सकता है। सरकारी क्षेत्र को संभालिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का साथ रहेगा, सपोर्ट भी मिलेगा, लेकिन लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज अपने हाथों से कुछ खाने के लिए किसी छोटे बच्चे को देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। कुंभ राशि, मानसिक शांति के साथ शिक्षा में पूर्णता है। पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा अच्छी चल रही है। व्यापार में कुछ उठापटक के साथ आगे बढ़ जाएंगे। बिजनेस में रिस्क ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा किसी से सलाह मशवरा करके लीजिएगा। बिजनेस आज बहुत ऐसी स्थिति में नहीं है कि जिसको लेकर के आप सोच समझ करके थोड़ा चलिएगा। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ अच्छा कर रहे थे और वही आपके लिए बेहतर भी रहेगा। सरकारी क्षेत्र बेहतर अनुकूल स्थितियों में आ रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में आज टिके रहेंगे। दाम्पत्य जीवन को देखा जाए तो यहाँ वहाँ की बातों में उलझ सकते हैं आप। लव लाइफ में कुछ अच्छा था और यही आपके लिए सबसे बेहतर परिणाम दिखाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या दिखाता है। कुंभ राशि वालों को आज प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद छोटे बच्चे को कुछ पाठ्य सामग्री देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज नारंगी, ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत इकसठ। अंतिम राशि मीन। शिक्षा पूर्ण है आज, पढ़ाई में कहीं रुकावट नहीं है, आगे बढ़ रहे हैं। बृहस्पति की कृपा है, सूर्यदेव का सानिध्य है और आपके अंदर की चमक है। मन थोड़ा व्यथित रहेगा लेकिन पढ़ाई हो जाएगी। मन क्यों व्यथित रहेगा? षष्ठेश होकर के सूर्य आपके लग्न में आ गए हैं तो मन यहाँ व्यथित हो जाता है व्यक्तिगत रिश्तों को लेकर के। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में कोई रुकावट नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को देखा जाए तो आज यहाँ पर आपके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो आगे बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर स्थिति बहुत अनुकूल नहीं रहेगी।
सरकारी क्षेत्र में आज मेहनत का परिणाम दिखेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे हंड्रेड परसेंट। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, आज का दिन गुस्से पर काबू रखेंगे तो सब कुछ सामान्य रहेगा। देखिएगा शाम होते होते गुस्सा बढ़ेगा। लव लाइफ आप पर थोड़ा सा मेहरबान है और यही आपके लिए अच्छा रहेगा। शादी की चर्चा कर सकते हैं और आज ये हो सकता है कि अगर आपका प्रेम बहुत छुप छुप के चल रहा था तो आज वो फ्रंट पे आ सकता है, क्योंकि सूर्य लग्न में आ गए हैं, सप्तम को देख रहे हैं और पंचम से द्वितीयेश होकर के आए हैं। ध्यान दीजिएगा, छठा भाव पंचम से द्वितीय होता है, तो लव लाइफ में ये स्थिति बहुत अच्छी नहीं मानी जाती। ये विश्लेषणात्मक Jyotish है। <clears throat> क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मीन है? आज प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ मिठाई, चॉकलेट, टॉफी दे दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत छाछठ। राशियों का हाल समझ लिया। आपको एक बार पुनः याद दिला दें कि आप हमसे कलकत्ता, पटना, रांची, तीन शहर ये हो गए, चौथा लखनऊ और पांचवा बनारस, ये पांच शहरों में आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं। इन शहरों में मिलने के लिए आपके पास अवसर है, समय है, बस आपको तुरंत इसका लाभ लेना होगा। अगर आपको मिलना है तो आप बिना विलंब किए तुरंत मिलने का समय सुनिश्चित कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का खास सक्सेस की। एक लौंग ले लीजिएगा, उसको वामावर्त एंटी क्लॉकवाइज सर से घुमाइए और पीछे की तरफ थ्रो कर दीजिएगा। काम पूरा हो जाएगा आपका। दिन आपका परम भाग्यशाली बीतेगा। ये आपके भाग्य को इन्हेंस करता है, बढ़ाता है, बूस्ट करता है। चर्चा कर लेते हैं अब आज का भाग्याक्षर। मेष, ध अक्षर, वृषभ, वा, मिथुन, क अक्षर, कर्क, भ, सिंह, ग अक्षर, कन्या, च, तुला, म अक्षर, वृश्चिक, ज, धनु, ख अक्षर, मकर, घ, कुंभ, व अक्षर, मीन, र। ये आपके अपने भाग्य अक्षर चंद्र राशि के अनुसार दिया जाता है, जिसे सादे कागज पर जो स्क्वायर हो, थोड़ा सा स्वास्तिक आदि बना करके लाल रंग के इंक वाली कलम से लिखकर अपने पास पर्स में कहीं पे भी रख लीजिए। अगले दिन का जब भाग्याक्षर दिया जाए तो इसे आप किसी पौधे आदि के नीचे डाल दीजिए।
मान लीजिए अगले दिन का आपने भाग्याक्षर नहीं देखा, कहीं यात्रा में है, व्यस्त है, नेटवर्क नहीं है, नहीं पाए, तो जब तक नया नहीं लिखेंगे तब तक ये एक्टिवेट रहेगा। है ना कमाल की चीज। आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं जिनका दिनांक 15 मार्च को शुभ जन्मदिन है, आयुष्मान भवः में। 15 मार्च को अगर आप पैदा हुए हैं तो आपकी, आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं, खूब सारा आशीर्वाद, प्यार, दुलार, माँ सरस्वती से प्रार्थना, माँ विंध्यवासिनी से प्रार्थना कि आपके जीवन में सदैव प्रसन्नता रहे, आप उत्तम स्वास्थ्य को प्राप्त करें। प्रयोग ये रहेगा कि आज आपका जन्मदिन है, बड़ों से आशीर्वाद लेते हुए दो नीम के पौधे, नीम जानते हैं ना, दो नीम के पौधे कहीं दुर्गा मंदिर में लगाइए। राहु और शनि को यहाँ से बैलेंस किया जाएगा। इसके अलावा तीन लोगों को भोजन करा दीजिए मिनिमम, ज़्यादा करा सकते हैं तो आपकी इच्छा है। और अगर आज आपका मैरिज एनिवर्सरी है तो शिवालय की सफाई करके दूध से रुद्राभिषेक करवाइए ब्राह्मणों के द्वारा, और वहीं बैठकर पति पत्नी एक माला महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें और एक बेल का पौधा, बेलपत्र जो शिव को चढ़ाते हैं वही बेल का पौधा वहीं शिवालय में लगा दें। बस इतना करिए। हमारी बहुत सारी शुभकामनाएं। एक और जानकारी दे दें, 22 मार्च से 30 मार्च चैत्र नवरात्रि है। इस चैत्र नवरात्रि के पावन पर्व पर एक दिव्य अनुष्ठान हम करवा रहे हैं, सर्वबाधा शांति महानुष्ठान। व्यक्तिगत तौर पर आप इसमें भाग ले सकते हैं। विस्तृत जानकारी के लिए कार्यालय के number nine three five four six one nine two five zero पर तुरंत व्हाट्सएप कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। श्री राधे।